हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ जया, वेलकम टू माई चायनल, कुकिंग विज जया, मेरे चायनल को लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, आज हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया फ्राइ रेसिपी, वो है तुरेई फ्राइ, बहुत ही बढ़िया होता है और बहुत हम इसे आसानी से बना सकते हैं चलो बनाते हैं यहाँ फ्राइ बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इस तरह से एक पाउ तुरे लिया है इसे अच्छी तरह से छील कर मैंने दो लिया है फिर एकदम बारिक टुकुडो में इस तरह से काट कर ले लिया है अब हम पैज लेंगे मैंने दो मीडियम साइज पैज को इस तरह से बारिक काट कर ले लिया है और पाच छे सूखी मिच को इस तरह से दो टुकडों में काट कर ले लिया है अब हम इस तरह चना दाल, उड़त दाल, जीरा और राई तड़के के लिए ले लेंगे अब हम gas on कर इस तरह से एक pan ले लेंगे और जब वो हलका गरम हो जाए दो टेबल स्पून उसमें तेल डालिए और जब वो गरम हो जाए flame को एकदम धीमी पर रखिए अब हम इसे इस तरह से आप सब डाल कर इसे एकदम धीमी आज पर आप हलका color change होए तक इसे fry कर लीजिए ये सब करते समय आप आँच को एकदम धीमी पर रखिए देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें light golden color fry कर लेना चाहिए अब हम इसमें सुखी लाल मिच डाल देंगे देखिए इस तरह से मैंने दो टुकड़े में सुखी मिच को काट कर डाल दिया है बस एक आदे मिनिट तक आप इसे fry कर लीजिए ये सब हमें एकदम सिंपर करना चाहिए सुखी लाल मिच बिल्कुल जलना नहीं चाहिए नहीं तो टेस्ट पुरा बिगड जाएगा अब हम इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर लाइट ब्राउन कलर हुए तक इसे fry कर लेंगे आप चाहे तो इसमें थोड़ा प्याज जादा भी डाल सकते हैं बहुत बढ़िया रहेगा अब हम इसमें स्वाद अनुसाद नमक डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे सूखी लाल मिट से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है एक बार इसे आप जरूर बनाईए आपको बहुत पसंद आएगा प्याज थोड़ा सा फ्राई हो गया है अब हम इसमें थोड़ा सा करी पता डाल देंगे और एक छोटे चम्म से थोड़ा सा हल्दे डाल देंगे इस तरह से आप डालकर एक बार इसे मिला लीजिए और प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए देखिए प्याज हमारे अच्छे से फ्राइ हो गए हैं मुझे करेक्ट तीन मिनिट लगे हैं इसे फ्राइ करने में बिल्कुल हमें इस तरह से चाहिए ये सब मैंने मीडियम फ्लेम पर किया है अब हम आज को एकदम धीमी रख देंगे और छोटी चम्म से अधरक लसुन का पेज डाल देंगे और इसे एक दो मिनिट तक हम इसे फ्राइ कर लेंगे इसका कच्छापन पूरी तरह से जाना चाहिए देखिए अधरक लसुन भी अच्छी तरह से फ्राइ हो गया है बिल्कुल हमें इस तरह से चाहिए अब हम इसमें कटे हुए तुरे डाल देंगे देखिए इस तरह से हमने जो काट कर ले लिया है वो हम इसमें डाल देंगे और इसे आप अच्छी तरह से मिला लीजिए अब हम इसे ढख कर सिम पर ही एक पांच मिनित तक पकने देंगे तुरे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है इसमें बहुत सारा वाटर कंटेंट होता है और यह रिचिन फाइबर होता है बारिश के मौसम में तुरे आसान इसे हर जगा मिल जाता है इस तरह से आप हफते में कम से कम एक बार यह सबजी जरूर बनाईए अब हम इसे ढख कर पांच मिनिट तक सिंपर पकने देंगे अब हम इसे एक बार खोल कर देख लेते हैं देखिए तुरे ही सॉफ्ट हो गया है और इसमें से पानी भी निकल गया है सबजी हमारी आधी पक गई है अब हम इसमें मिर्ची पाउडर डाल देंगे देखिए इस तरह से मैंने सिर्फ आधा चमच मिर्ची पाउडर ले लिया है आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं क्यूंकि हमने बहुत सारा सुखी लाल मिर्च डाला है एक चमच धनिया पाउडर और आधा चमच जीरा पाउडर इस तरह से आप डाल कर एक बार इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए और फिट से ढखन लगा कर सिम पर आप 5 मिनिट तक इसे पका लीजिए यह सबजी बनाने में बहुत ही आसान है और जल्दी बन जाता है बिना टमाटर के यह सबजी बहुत ही बढ़िया बनकर तयार हो जाता है इस तरह से आप ढखकर एक 5 मिनिट तक सिम पर पका लीजिए एक बार हम इसे खोल कर देख लेते हैं देखिए तेल पूरी तरह से उपर आ गया है और इसमें जो वाटर कंटेंट है पूरी तरह से एब्जॉब हो गया है इसका मतलब हमारी सबजी बनकर तयार है अब हम गैस को आफ कर देंगे और इसमें थोड़ा हरा धनिया डालकर मैं आपको सर्विंग बॉल में सर्व करकर दिखाऊंगी देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी तुरे की सबजी बनकर तयार है इस तरह से आप तुरे फ्राय बिना पानी के बनाईए बहुत ही बढ़िया लगेगा आप इसे चावल के साथ रोटी के साथ फूलके के साथ ले सकते हैं आप इसे लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हैं देखिए इस तरह से मैं आपको गरम गरम चावल में सबजी के साथ सव करकर बताऊंगी देखिए इस तरह से अगर हम एक सबजी से ही पूरा चावल हम खा सकते हैं इस तरह से आप बनाईए और मेरे चैनल को लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को क्लिक करिए आपको सब नोटिफिकेशन अपडेट्स होते रहेंगे धन्यवाद